आदर्णिय सभापती जी, हम सब के लिए आज का इस दिवस यादगार भी है, आईतिहासिक भी है। इससे पहले मुझे लोकसभा में भी अपनी भावना को व्यक्त करने का अउसर मिला था, अब राज्य सभा में भी आज आज आपने मुझे अउसर दिया हैं, मैं आपका आभारी हूँ। अलाणिय सभापती जी, हमारे समिधान में राज सभा की परिकल्पना उच्छ सदन के रुप में की गई है। समिधान निर्माताओं का ये आशे रहा है, कि ये सदन राजनीती के आपा धापी से उपर उठ करके, गंभीर बौधिक विचार मुमर्ष का केंद्र बने और देश को दिशा देने का सामर्त यहीं से निकले, ये स्वाभाविक देश की अपेक्षा भी रहें, और लोक तंत्र की समृद्धी में ये योगदान ही उस समृद्धी को मैं अधिक मुल्य वृद्धी कर सकता है। अधरी सभावत देजी, इस सदन में अनेक महापुरुष्ठ है। मैं सबका उलेक तो न कर पाऊं। लेकिन लालमादू सात्री जी हो, गोविन मलब पंत साफ हो, लालकृष्ण अजवानी जी हो, पढ़नों मुकर जी साफ हो, अरुन जेटली जी हो, ऐसे अंगिनित विद्वान, श्रेष्ठी जन, और सार्वजनीक जीवन में वर्षों तक तपस्या के हुए लोग, इस सदन को सुषभित किया है, देश का मारदर्शन किया है, ऐसे कितने ही सदस्यों, जिनों ने एक प्रकार से व्यक्ति स्वयम में एक संस्ता के रहे, एक इंडिपेंडेंटेंट थिंटेंग के रुप में, अपना सामर्थ देश को, उसका लाब देने वाले लोग भी हमें रहे, देश के जनता के अनेक उची अपेक्षाय है, सर्वोत्तम अपेक्षाय है, और इसलिए मान्य सदस्यों के बीश, गंबीर विशों की चर्चा, और उसे सुनना, ये भी एक बहुत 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 सुखद आउसर होता है, नया संसद भवन एक सिरफ नई बिल्डिंग नहीं है, लेकिन एक नई शुरुआत का प्रतीग भी है, हम व्यक्ति के जीवन में भी देखते हैं, जब किसी भी नई चीज के साथ हमारा जुड़ाव आता है, तो मन पहला करता है, कि अब एक नए बातावन का मैं optimum utilization करूँगा, उसका सरभादिक सकारात्म बातावन में मैं काम करूँगा, एक सहथ सुभा होता है, और अमरत काल की शुरूआत में ही इस भवन का निर्माण होना और इस भवन में हम सब का प्रवेश होना, ये अपने आप में हमारे देश के 140 करोड नागरीकों की जो आशा आकांख्षा है, उसमें एक नई उर्जा भरनावाला बनेगा, नई आशा और नया विश्वास परदा करना बनावाला बनेगा, आदर ये सभापती जी, हमें समय सीमा में लक्षों को हासिल करना है, क्योंकि देश जैसा मैंने पहले भी कहा था, ज्यादा प्रतिक्षा नहीं कर सकता है, एक कालखन था, जब सामान ने मन को लगता था, ठीक है, हमारे माबाप भी ऐसे गुजारा किया, हम भी कर लेंगे, हमारे नसीब में ये था, हम जी लेंगे, आज समाज जीवन की और खास करके नई पीड़ी की सोच बुन नहीं है, और इसलिए हमें भी नई सोच के साथ, नई शैली के साथ, सामान ये मानवी की आशा कांख्षाओं की पूर्ति के लिए, हमारे कारका व्याप्पी बढ़ाना पड़ेगा, हमारी सोचने की जो सिमाएं हैं, उससे भी हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, और हमारी क्षमता जितने बढ़ेगी, उतना ही देश की क्षमता बढ़ाने में हमारा योगदान भी बढ़ेगा, अधरनिय सभाब पताई जी, मानता हूं कि इस नए भवन में, ये उच्च सदन में हम अपने आचरन से, अपने विहवार से, संसदिय स्विच्चिता के प्रतिक के रुप में है, देश की विधान से भावों को, देश की स्थानिय स्वराज के संस्था हो को, वाँ की सारी व्यवस्ता हो को, प्रेणा दे सकते हैं, और मैं समनता हूं कि इस स्थान ऐसा है, कि जिसमें ये स्थामर्त सरस्थे अधीक हैं, और इसका लाब देश को मिलना चाहिए, देश के जनप्रतिनी दियों को मिलना चाहिए, चाहिए वो ग्राम पधान के रूप में चुना गया हो, चाहिए वो संसद में आया हो, और ये परंपरा, यहां से हम कैसे आगे बढ़ाएं, आदरने सभावती जी, पिछले नव वर्से, आप सब के साथ से, सहयोग से, देश की सेवा करने का, हमें मुका मिला, कई बड़े निर्णे करने के अउसरा आए, और बड़े महत्वपुन निर्णों पर फैसले भी हुए, और कई तो फैसले ऐसे थे, जो दसकों से लटके हुए थे, उन फैसलों को भी, और ऐसी निर्णे, ऐसी वाते थी, जिसको बहुत कठीन माना जाता था, मुश्किल माना जाता था, और राजनितिक दुर्ष्टी से तो उसको स्पर्ष करना भी, बहुत ही गलत माना जाता था, लेकिन सब के बावजूद भी, हमने उस दिशा में कुछ हिम्मत दिखाई, राजसभा में हमरे पास उतनी संख्या नहीं थी, लेकिन हमें एक विश्वास था, कि राजसभाद दलगत सोच से उपर उठकर के देश फित में जरूर अपने फैसले लेगी, और मैं आज बड़े संतोष के साथ कह सकता हूँ, कि उदार सोच के परणा हमारे पास संख्या बल कम होने के बावजूद भी, आप सभी मानलिय सांसदों की, मैच्चुरिटी के कारण, समझ के कारण, राष्ट हीत के प्रति अपनी जिम्मेवारी के कारण, आप सब के सहयोग से हम कई ऐसे कठी निर्णे भी कर पाएं, और राष्ट संख्या के बल पर नहीं, समझदारी के सामर्थ पर आगे बढ़ा, इससे बड़ा संतोष क्या हो सकता है, और इसलिए मैं सदन के सभी मानलिय सांसदों का, जो आज बैह हैं, जो इसके पहले थे, उन सब का धन्यवाद करता हूँ, अधरिये सभावति जी, लोक तंत्र में कौन सासन में आएगा, कौन नहीं आएगा, कौन कप आएगा, ये करम चलता रहता है, वो बहुत स्वाभावी है, और वो लोक तंत्र की स्वाभावी के उसकी प्रकूर्टी और प्रभूत्ती भी है, लेकिन जब भी विशाय देश के लिए सामने आए, हम सब ने मिल करके, राजनीती से उपर उठ करके, देश के हीतों को सर्वों पर ही रखते हुए, कारे करने का प्रयास किया है, आदर्णिय सभापती जी, राज सभा एक प्रकार से राज्यों का भी प्रतिनीदित्व करती है, एक प्रकार से कोपरेटिव फेडरिलिजम, और अब हम जब कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फेडरिलिजम का बल दे रहें, तब हम देख रहें कि अत्यंत सरयोग के साथ अनेक ऐसे मसले रहें हैं, देश आगे बड़ा है, कोविड का संकट बहुत बड़ा था, दुनिया ने भी परिशानी जेली है, हम लोगों ने भी जेली है, लेकिन हमारे फेडरिलिजम की ताकत थी, कि केंद्रो और राज्यों ने मिल करके, जिस से जो बन पड़ता है, बन करकर के, देश की बहुत बड़े संकर से मुक्ति दलाने का प्रयास किया, और यही हमारे cooperative federalism की ताकत को बल देता है हमारे federal structure को कि एक ताकत उसने अनेक संकटों का सामना किया है और हमने सर्फ संकटों के समय नहीं उत्सव के समय भी दुनिया के सामने भारत की उस ताकत को पेश किया है जिससे दुनिया प्रभावित हुई है भारत की वीवीतिता भारत के इतने राज़ितिक दल भारत में इतने media houses भारत के इतना रहन सहन बोलिया इस सारी चीजे जी 20 समीट में राज्यों में जो समीट हुई को कि दिलनी मत बहुत देर से आये है लेकि उसके पहले देश के 60 इतन समीट होना और हर राज्य ने बड़ चटकर के बड़े उत्सा के साथ विश्व को प्रभावित करें इस प्रकार से भहमान नवाजी भी की और जो डेलिबर्शन्स है उसने तो दुनिया को दिशाद देने का सामर्त दिखाया है और ये हमारे फैडरलिजम की ताकत है और उस उसी फैडरलिजम के कारण और उसी कॉपरेटिव फैडरलिजम के कारण आज हम यहां प्रगति कर रहे हैं आदेने सभापती जी इस नए सदन में भी नई हमारी पार्लामेंट बिल्लिंग में भी उस फैडरलिजम का एक आउंस जरूर नजराता है क्योंकि जब बनता था त में हमें राज्यों की कोई याद यहां चाहिए लगना चाहिए कि यह भारत के सभी राज्यों का प्रतिनीज दित्व हैं और यहां कई प्रकार के इसी कलाकृतियां कई चीत्र पुझे पुरे हमारी दिवारों की शोभा बढ़ा रहे हैं वो राज्यों ने पसंद करके अप फैडरलेजम की सुगंद भी है अधर इस हपापती जी टेक्नोलोजी ने जीवन को भहुत तेजी से प्रभावित किया है पहले जो टेक्नोलोजी में बढ़लावा आतने में 50-50 साल लग जाते थे वो आजकल कुछ हपतों में आ जाते है आधुनिक्ता अनिवारियता बढ़े गई है और आधुनिक्ता को मैच करने के लिए हमने अपने आपको भी नरंतर डाइनेमिक रूप से आगे बढ़ाना ही आधरिणी सभापती जी पूराने भवन में हमने जिसको अभी आपने समिधान सदन की रूप में कहा हमने वहां कभी आजहादी का अमरुत महुत्सा बड़े आनबान शान के साथ मनाया पच्चतर साल का हमारी यात्रा की दरभ हमने देखा भी और नई दिशा नया संकल्प करने का प्रयास भी शुरू किया है देखे मुझे पुरा विश्वास है कि नए संसद्भावन में आजहादी की जब हम सताब्दी बनाएंगे वो स्वान सताब्दी विक्षिद भारत की होगी पुराने भावन में हम पांच भी अर्थ ववस्ता तक पहुंचे थे मुझे विश्वास है कि नए संसद्भावन में हम दुनिया की टॉप थ्री एकोनोमी में स्थान प्रावन में पुराने संसद्भावन में गरीब कल्यान के अनेक इनिशेटिव हुए अनेक काम हुए नए संसद्भावन में हम अब शत प्रतिशत सेचुरेशन जिसका हक उसको पुरा मिले आदर्णिय सभापती जी इस नए सदन की दिवारों के साथ साथ हमें भी अब टेक्नोलोजी के साथ अपने आपको एड़्जेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि सारी चीजें हमारे सामने आइपेड रहे हैं मैं तो प्रार्थना करूंगा कि बहुत से मान्य सदेशों को अगर कल कुछ समय निकाल करके उनकी अगर परिचित करा दिया जाए टेक्नोलोजी से तो उनकी सुविधा रहेगी वहां बैठेंगे अपनी स्क्रीन पी तो कई साथियों को इन चीजों को अपरेट करने में दिक्कत हो रही थी तो यह हम सब का दाईत्व है कि हम उसमें सब की मदद करें तो कल कुछ समय निकाल करके अगर यह हो सकता है तो अच्छा होगा आदाणिय सभापती जी इस डिजिटल का यूग है हमने इस सदन से भी उस चीजों से आदतन हमारा हिस्सा बनाना ही होगा शुरू में थोड़ा दिन लगता है लेकिन अब तो बहुत सी चीज़े उजर फ्रेंडली होती है बड़े आराम से इन चीजों का अड़प किया जा सकता है हम इसको करें मेक इन इंडिया एक प्रकार से ग्लोबली गेम चेंजर के रुप में हमने इसका भरपूर फाइदा उठाना और मैंने कहां वैसे नई सोच नया उत्सा नया उमंग नई उर्जा के साथ हम आगे बढ़कर के कर सकते हैं अधर्णी सभापती जी आज नया सोंसद हो देश के लिए एक महतोपुन अइत्यासिक फैसले का साक्षि बन रहा है अभी पार्लेम लोग सभा में एक बील प्रसुत किया गया है और पर चर्चा होने के बाद यहां भी आएगा नारी शक्ति के ससर्थिकरण की दिशा में जो किसले अनेक वर्षों जे महतोपुन कदम उठाए गए है उसमें एक अत्यनत महतोपुन कदम आज हम सब मिल करके उठाने जा रहे हैं सरकार का प्रयास रहा इज अफ लिविंग का क्वालिटी अफ लाइब का और जो इज अफ लिविंग क्वालिटी अफ लाइब की बात करते हैं तो उसकी पहली हगदार हमारी बेहने होती हैं हमारी नारी होती हैं तो कि उसी को सबकी जेज जिलनी बलव की और इसलिए हमारी प्रयास रहां हैं और राश्त be निरमान की भूमी का भड़े यह भी हमारी उतनी ही जिम्मवारी है अनेक नई नई सेक्टर्स हैं जिसमें महिलाओं की शक्ति महिलाओं की भागिदारी दिरंतर सुनिशित की जा रहे हैं माइनिंग में बहने काम कर सके दिर्णह हमारे ही सांसोदों की मदद से हुआ हमने एक सैनी स्कूलों को बेटियों के लिए दरवाजे खोल दिये कोई की बेटियों में जो सामर्थ है उस सामर्थ को अब उसर मिलना चाहिए उनके इलिमन में Ips and Burst का उख खतम हो चुका है हम जितना सामर्थ हम जितनी सुविदा देंगी उतनी सामर्थ हमारी मात्रुश्ट्टी हमारी बेटियां हमारी बहने दिखाए जिल्ग बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का Adeis वो कोई सरकारी कारकम नहीं है समाज ने इससे अपना बनाया है और बेटियों का मान सम्मान के दिशा में समाज में एक भाव पैदा हुआ है मुद्रा योज्रा हो जंधन योज्रा हो महिलाओं ने बढ़ चटकर के इसका लाब उठाया है फाइनसल इंक्लूजन के इंदर आज भारत भी महिलाओं का सक्रिय योगदान नजर आ रहा है यह अपने आप में मैं समझता हूँ उनके पारिवार के जीवन में भी उनके सामर्थ को प्रकट करता है जो सामर्थ अब राष्ट जीवन में भी प्रकट होने का वक्त आ चुका है हमारी कोशिश रही है कि हमारे माताओं बहनों के स्वात को ध्यान में रखते हुए उजवला योजना हमें मालूम है गैस सिलिंडर के लिए पहले MP के घर के चकर काटने परते थे गरी परिवारों तक उसको पहुँचाना में जानता हूँ बहुत बड़ा आर्थिक बोज है लेकिन महिलाओं के जीवन को ध्यान में रखते हुए उस काम को किया महिलाओं के सम्मान के लिए ट्रिपल तलाप लंबे अर्षे से राजनेती की पुरुषी से राजनेती की लाभा लाप का शिकार हो चुकाता है इतना बड़ा मानविय निर्ड़ा है लेकिन हम सभी मानविय सामसदों के मदद से उसको कर पया नारी सुरक्षा के लिए कड़े कानुन बनाने का काम भी हम सब कर पाए हैं विमेन लेट डवलप्मेंट राथा और जब उनकी चर्चा में सूर आते थे कुछ अलग सी सूर सुनने को मिलते थे लेकिन जी ट्वेंटी के डेकलेरेशन में सबने मिलकर के विमेन लेट डेवलप्मेंट के विशय को अब भारत से दुनिया के तरफ पहुचा है यह हम सब के लिए गर्व है आदनी सभावती जी इसी बैक्ग्राउंड में लंबे अर्शे से विदान सभा और लोग सभाव में सिधे चुनाओं में बहनों की भागिदारी सुनिशित करने का विशय है और यह बहुत समय से आरक्षन की चर्चा चली थी हर किसे ने कुछ और कुछ प्रयास किया है लेकिन और यह 1996 से इसकी शुरुवात हुई है और अटल जी के समय तो कई बार बिल लाए हुए लेकिन नंबर कम पढ़ते थे कुछ उग्र विरोध का भी वाताओं रहता था एक महत्मों कॉन काम करने में कख्वी असुविता होता थी लेकिन जब नए सतन में आये है नए होने का एक अंट्राव उमंग भी होता है तो मुझे विश्वास है कि यह जो लंबे अर्षे से चर्चा में रहा विश्वा है अब इसको हमने कानून बना करके हमारे देश की विकास यात्रा में नारी शक्ती की भगीदरिन सुनिश्चित करने का थी अधिसलिए नारी शक्ती बंदन अधिनियम कल लोग सभा में इसकी चर्चा होगी और इसके बाद राजसाब हमें भी आएगा मैं आज आप सबसे प्राथना करता हूं कि एक ऐसा विश्व है जिसको अगर हम सर्वसंबती से आगे बढ़ाएंगे तो साच अर्थ में वो शक्ती अने गुना बढ़ जाएगी और जब भी भी हम सब के सामने आए तब मैं राजसभागे सभी मेरे माननिये साउसत साथियों से आज आगरह करने आया हूं कि हम सर्वसंबती से जब भी उसकी निर्णे करने का आउसर आएं आने वाले एक दो दिन में आप सब के सहीयोग के अपेक्षा साथ मैं मेरी वानी को ग्राम देता हूं बहुत बहुत देनवा